दोस्तो अगर आप रोहित शर्मा को अच्छा कप्तान मानते हो तो वीडियो को जैरू लाइक किजिएगा दोस्तो बुम्बा इंडियन्स की टीम ने कप्तानी से निकाला तो आरसीबी की टीम में शामिल हो गए रोहित शर्मा ने अब खुद नीता अम्मानी और उनके बेटे अकाश अम्मानी को सरयाम चेतावनी देते हुए जो कहा वो सुनने के बाद पूरा बाहरत देश रह गया है रान तो दोस्तो आखिरकार क्या बोले रोहित शर्मा अरसीबी की टीम के कप्तान बन जाने के बाद वो तो आपको वीडियो में दिखाएंगे तो बिल्कुल बने रहीएगा लेकिन उस्ते पहले आप सभी को क्या लगता है कि रोहित शर्मा और हारदिक पांडिया में से कौन अच्छा बल्ले बाज है अपनी कीमती राए हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो चलिए अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसे कि आप सभी तो जानते हैं कि IPL 2023 एक ऐसा साल था जिसमें रोहित शर्मा को आखरी बार हम सभी ने कप्तानी करते हुए देखा बाकी दोस्तो रोहित शर्मा की कप्तानी के चर्चे तो पूरी दुनिया में हर कोई जानता है क्योंकि दोस्तो रोहित शर्मा बस एक मात्र ऐसे कप्तान रहेते IPL में जिनों ने अपनी टीम को सबसे पहले पांच बार विजेता बनाया हाला कि ये तो महिंदर सिंग धुनी भी अपनी कप्तानी से यह कर नहीं पाए लेकिन दोस्तो यहाँ पर रोहित शर्मा को अच्छे कप्तान की सूची में देखा जाता है लेकिन बुमबई इंडियन्स की टीम ने उनकी बिल्कुल भी परवा नहीं कि उनसे एक बार भी पूछा नहीं क्या आप कप्तानी से हटना चाते हैं या फिर नहीं रोहित शर्मा से बिना पूछे हार्दिक पांडिया को कप्तान बना देना ये बुमबई इंडियन्स की सबसे बेकार नतीजों में से एक रहा लेकिन दोस्तो हर कोई अब मांग कर रहा है कि रोहित शर्मा को बुमबई इंडियन्स का कप्तान बनाया जाए और हम सब उनको बतौर कप्तान बस टीम इंडिया में खिलते हुए देखना चाते हैं और दोस्तो अब बुमबई इंडियन्स तो अपनी इस बात पर अडिग है कि वो हर्दिक पांडिया के साथ ही मैदान पर उतरेगी लेकिन दोस्तो रोहित शर्मा के पास कई टीम के ओफर मिलेते उनको कि वो और भी टीमें जोइन कर सकते हैं बतौर कप्तान के रूप में जा उन्होंने सबसे पहले तो आरसीबी की टीम का हत थामने का फैसला किया क्योंकि दोस्तो आरसीबी की टीम ने करोड़ो रुपए दे कर उनको अपनी टीम का कप्तान बनाने तक के लिए कह डाला लेकिन दोस्तो रोहित शर्मा ने आखिरकार अपना जितना भी आईपल में किर्केट खेला है वो बुंबई इंडियन्स फ्रैंचाइजी की तरब से और बुंबई इंडियन्स भी नहीं चाहती कि रोहित शर्मा को अपने टीम से हम निकाले लेकिन दोस्तो रोहित शर्मा को मजबूरी में अब RCB की टीम का आथ थामना पड़ रहा है बतौर कप्तान उनकी टीम में वो खिलते हुए नाजर आएंगे लेकिन दोस्तो हर किसी को अब बस यही इंतजार है कि रोहित शर्मा आखिरकार RCB की टीम में शामे लोकर बुम्बई इंडियन्स की टीम को हरा पाने में कामियाब होते हैं या फिर नहीं हाला कि दोस्तो RCB ने इस बार ठान लिया है कि वो किसी भी हाल में IPL की ट्रोफी उठाने वाली है इसलिए रोहित शर्मा को बतौर कप्तान के रूप में खिलाने या RCB का सबसे अच्छा फैसला भी हो सकता है और इस पर अब खुद रोहित शर्मा ने सामने आकर कहा कि मैं जानता हूँ कि मैंने जितना भी क्रिकेट में सीखा है वो बुंबई इंडियन्स की फ्रेंचाइजी में रहकर मैंने IPL के सभी मुकाबले वहां से खेलने शुरू किये थे लेकिन अपने टीम को पांच बार विजटा बनाने के वाबजूद भी अगर आपको वो इज़त ना मिले कि आपको कप्तानी से हटाया जाए और वो भी बिना पूछे तो आपको बुरा तो लगता ही है लेकिन मेरे पास और भी कई टीमों के आफर आए उन्होंने मुझे करोड रुपए देने तक के लिए भी कहड़ा लेकिन मैंने भी ठान लिया है कि बुमबई इंडियन्स का साथ मैं कभी नहीं छोड़ूँगा चाहे बुमबई इंडियन्स मुझे कप्तान के रूप में ख जाकर पूरी कर सकता हूं और बुमबई इंडियन्स की टीम को फिर हराने पर फोकस करूंगा तो दोस्तों यहां पर फिर उन्होंने यह तक कहड़ा कि हमारी मालकी नीता मानी और अकाश हमानी काफी अच्छे से सोचते हैं उन्होंने हर्दिक पांड़ा को कुछ सोच समझ क करी कप्तान बनाया होगा लेकिन अगर आरसीवी की टीम में मैं चला जाता हूं और बुमबई इंडियन्स मेरे सभी बॉंड को खतम करने का एलान कर देती है तो मेरे लिए भी यह काफी अच्छा ओफार होगा तो दोस्तों आप आप सभी क्या मानते ही कि रोहित शर्मा ने कप्तानी से हटाए जाने के बाद आरसीवी की टीम के बने कप्तान लिया उनका ओफर तो आखिरकार अब खुद सामने आकर मुकेश अमानी ने करी रोहित शर्मा से बड़ी अपील बापस बुलाने के लिए दिया ऐसा नया ओफर खुद सुनकर आपके ब्यूड जाएंगे होश तो दोस्तो आखिरकार रोहित शर्मा और मुकेश अमानी के बीच जो बाच्चीत हुए वो तो आपको वीडियो में दिखाएंगे तो बिल्कुल बने रहीएगा अंत तक लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि रोहित शर्मा और हार्दिक पांडिया में से क अभी को 22 तारिक को पहला मुकाबला चन्नी सूपर किंग्स और रोयल चलेंजर्स बैंगलॉर की टीम के बीच खेला जाता हुआ नजार आएगा लेकिन दोस्तो यहाँ पर एक टीम के बीच उथल पुथल अभी भी जा रही है जा उनकी टीम के कप्तान भले हार्दिक जिया दोस्तो ऐसा इसलिए क्योंकि रोहित शर्मा ने फैसला कर लिया है कि वो बुंबई इंडियन्स के लिए इस साल आईपेल 2024 नहीं खिलने वाले हैं अगर उनको कप्तानी पर नहीं लेकर आया गया तो क्योंकि दोस्तों हम सभी जानते हैं कि बुंबई इंडियन्स की तीम को पांच बार विचेता बनाने का काम हार्दिक पांडिया ने नहीं बलकि रोहित शर्मा ने किया हैं और बुंबई इंडियन्स की टीम या फिर यू कहीं कि चन्ने सूपर किंग्स से पहले पांच आईपेल की ट्रॉफी जीतने में काम्याब रही थी और हार्दिक पा कानी के आगे रोहित शर्मा की कप्तानी का कोई मैच नहीं कर सकता और ऐसे में दोस्तों अब खार्दिक पांडिया पर जादा भरोसा बुंबई की फ्रेंचाइजी ने जताया है जिसके बाद दर्शक तो निराश थे लेकिन दोस्तों यहां पर बुंबई इंडियन्स टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने आखिरकार अब सभी बुंबई इंडियन्स की टीम के साथ डिश्ट्रॉई करने का फैसला कर लिया है और ऐसे में अब बुंबई इंडियन्स की टीम की तरप सम सभी को रोहित शर्मा खिलता हुए नजर नहीं आने वाले हैं और दोस्तों आख करती है इतने आगे तक जाती है लेकिन फिर भी आज तक वो आई पेल की एक भी ट्रॉफी जीतने में सफल नहीं हुई है और ऐसे में अब RSV की टीम को विजटा कोई बना सकता है तो वो कोई और नहीं बलकि रोहित शर्मा इसलिए RSV की टीम ने रोहित शर्मा को साफ तोर पर करोडों का ओफर दिया लेकिन यहां पर रोहित शर्मा ने एकी कंडिशन रखी कि वो उनकी टीम के कफ्तान बनेंगे और आरसीबी की टीम कफ्तान बनानी के लिए रोहित शर्मा को पूरी तरह से तैयार भी हो गई लेकिन दोस्तों अब खुद सामने आकर मुकेश अमानी ने रोहित शर्मा से बातचीत की और आखिरकार इस मामले को सुलजाने पर भी बातचीत हूँ यहां पर मुके शम्मानी कहते हैं कि हमने रोहित शर्मा से बात कर लिया हम नहीं चाते कि बुंबई इंडियन्स के पूर्व कप्तान हमारी टीम को छोड़ कर जाएं हम रोहित का महत्व समझते हैं हमें पताई कि रोहित शर्मा ने हमारी टीम के लिए क्या कुछ नहीं किया है अगर हम पांच बार अपनी टीम को जिताने में आईपल ट्रॉफिक कामियाब हुए हैं तो वो रोहित की वज़े से रोहित शर्मा की कप्तानी से पूरा देश वाकिफ है लेकिन हमने बस रोहित को कप्तानी से इसलिए हटाया था कि आगे आने वाले सालों में हम अपनी टीम को तयार कर सके क्योंकि रोहित शर्मा जब आईपेल से रिटायरमेंट ले लेंगे तो उनकी जगा पर हमें एक अच्छा कप्तान चाहिए होगा और यही सुनहरा मौका है जब रोहित शर्मा हार्दिक पांडिया को अपनी चाया में एक बहतर कप्तान बना सकते हैं लेकिन रोहित शर्मा का अगर यहीं मानना ही कि वो टीम के कप्तान फिर से बनेंगे इसलिए हमने उनको एक नया ओफर भी पेश किया है अगर वो हमारा यह करोडों का ओफर ले लेते हैं तो हमारी टीम के लिए काफी अच्छा होगा तो दोस्तों यहां पर मुकेश हमानी ने